तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे network marketing के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि जनरली लोग डिस्कस नहीं करते हैं। देखिए सो सबसे पहला आपको पॉइंट मैं डिस्कस करना चाहूँगा कि लोग कहते हैं कि network marketing को आप ऑफलाइन करिए, ऑनलाइन मत करिए। सो कुछ लोग जो है ये पॉइंट बिल्कुल गलत है। आप ऑनलाइन भी करिए और ऑफलाइन भी करिए, लेकिन एक बात ध्यान रखिए ये कि आ, जो लोग ऑफलाइन network marketing करते हैं फील्ड पे, उन लोगों को ज़्यादा एक्सपीरियंस मिलता है और एक ज़्यादा क्लोज़ अप्रोच मिलती है, उनको क्लोज़ एक्सपीरियंस होता है। इस वजह से वो लोग ज़्यादा अच्छा कर पाते हैं ऑफ ऑनलाइन भी, राइट। सो अगर आप डायरेक्टली डिपेंडेंट हो जा रहे हैं ऑनलाइन पे तो ये चीज़ें सही नहीं है। आपको ऑफलाइन भी अपना एफर्ट लगाना चाहिए। इनफैक्ट मैं कहूँगा आप सिक्सटी परसेंट जो है अपना network marketing वो आप ऑफलाइन करिए, ठीक है, सिक्सटी परसेंट ऑफलाइन और सिक्सटी परसेंट ऑनलाइन। इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपको ऑफलाइन का ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा और उस ऑफलाइन के एक्सपीरियंस से आप जो फोर्टी परसेंट ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं उसमें आप अपना लगा पाएंगे, राइट। और तो ये ये पहली एडवाइस है मेरी। दूसरी एडवाइस क्या है? दूसरी एडवाइस मैं ये देना चाहूँगा, अगर आप अपना बिज़नेस बिल्ड कर रहे हैं और आपका अपलाइन दूर है आपसे, जैसे मान लीजिए आप दिल्ली में हैं और आपका अपलाइन कर्नाटका में है, तो आप क्या करेंगे? तो आप सबसे पहला काम जो करिए, अपना आईडी एक्टिवेट कराइए और पीपीटी फाइल ज़रूर लीजिए प्रोडक्ट के साथ। ओके, सो ये दो पॉइंट पहले। तीसरी चीज़ जो आपको करना है, डायरी बनाना है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आ, वो क्या करना है, जो मैं दूसरा पॉइंट बताने जा रहा था, वो ये काम करना है कि आपको अपना एक बुक खरीद लेनी है तुरंत, राइट। network marketing ज्वाइन करने से पहले ही या network marketing ज्वाइन करते ही आप इस बुक को ऑर्डर कर दीजिए। इस बुक का नाम है बनिए network marketing millionaire, राइट। इस बुक को पढ़ने से आपके पास आपको फ़ायदा एक होगा, एक फ़ायदा होगा कि आपका अपलाइन आपके पास नहीं है, फिर भी फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को यूज़ करते हुए आप अपने बिजनेस को बिल्ड कर पाएंगे बिना किसी परेशानी के, राइट। मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस, इस बुक को। ऑल राइट, सो मैं आपको इस बुक को दिखाना चाहूँगा। देखिए, मैंने ऑलरेडी इसको एक बार मैं पढ़ चुका हूँ, राइट, और अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से मैं इसके बारे में बता रहा हूँ। बहुत ही शानदार किताब है बनिए network marketing millionaire. और मैं एडवाइस देना चाहता हूँ कि आप सब लोग इसको ख़रीद के पढ़िए ज़रूर। इससे क्या होगा, पढ़ने से आपको बहुत बेनिफिट होगा। आप क्लोजिंग अच्छे से कर पाएंगे, आप मीटिंग अच्छे से कर पाएंगे, इनवाइट अच्छे से कर पाएंगे, प्रोडक्ट को यूज़ करवा पाएंगे अच्छे से। एंड जो दिक्कतें आपको आती हैं, टीम बिल्डिंग, टीम ब्रेक हो गई, टीम टूट गई, right, stress management, follow up, closing, sales through, follow through, ये सारी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें डिस्कस किए गए हैं। आप इस बुक को खरीद के पढ़िए और ये बुक वर्थ रीडिंग है। अगर आप अपना network marketing business बिल्ड कर रहे हैं सो इस ये बुक आपके लिए वर्थ रीडिंग है, यानी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। ओके, सो इस बुक को ज़रूर पढ़िए आप, राइट। तीसरा पॉइंट मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि आपको आ, क्या चीज़ समझना है कि जो अपना बिज़नेस स्टार्ट करते हैं वो एक और बुक पढ़ते हैं, राइट। तीसरा पॉइंट मैं बता रहा हूँ ये। तीसरा पॉइंट हमारा ये है कि आप रिच डैड पुअर डैड पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, राइट। पैरेलली आप इन बुकों को पढ़िए, ठीक है। आप सीखने पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। मोस्टली लोग क्या करते हैं कि स्टार्टिंग में network marketing ज्वाइन करते ही आप काम करने लगते हैं, ठीक। हमारा जो प्रिंसिपल क्या कहता है, सक्सेस प्रिंसिपल सेवन पॉइंट्स हैं network marketing सफल होने के लिए। Use the product, share the product, make a list, invitation, presentation, ये सब सुना होगा आप लोगों ने, ठीक। यही सक्सेस सक्सेस का सिस्टम है, राइट, सिस्टम ऑफ सक्सेस। अगर आप इसको फॉलो नहीं करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। बहुत लोग क्या करेंगे, प्रोडक्ट ऑर्डर कर दिया और काम करना शुरू कर दिया। अभी प्रोडक्ट उनके घर पे पहुंचा भी नहीं, उन्होंने पहला प्रिंसिपल फॉलो भी नहीं किया, राइट। सिस्टम का पहला पॉइंट जो कि है यूज़ द प्रोडक्ट, उन्होंने उन्होंने फॉलो नहीं किया, बस उन्होंने काम करना शुरू कर दिया, ठीक। और कुछ कुछ लोग भी ऐसे होते हैं, कुछ अपलाइन भी ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली लिस्ट बनाना शुरू कर देते हैं। पहले उसके घर पे प्रोडक्ट पहुंचने दीजिए, उसको प्रोडक्ट यूज़ कराइए, बहुत अच्छे से डीपली यूज़ कराइए, सारे प्रोडक्ट का एक्सपोजर, सारे प्रोडक्ट का एक्सपीरियंस उसे देने की कोशिश कीजिए, इसके बारे में बताइए, राइट, ताकि वो और प्रोडक्ट्स ऑर्डर करे, राइट, ऑर्डर और प्रोडक्ट्स ख़रीदे वो, ओके। उनको कैटलॉग भेजिए, जो प्रोडक्ट कैटलॉग है, वीडियो प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन का जो वीडियो है वो आप भेजिए, जो कि आपको मिल जाएगा। आ, बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स हैं, ओके। सो मैं किस पॉइंट पे था, रिच डैड पुअर डैड। हाँ, आपको ये किताब पढ़नी, इससे आपको पता चलेगा कि रियल लाइफ में एक एसेट और लाइबिलिटी में फ़र्क क्या होता है, ठीक। एसेट वो चीज़ होती है जो हमें पैसा देती है, राइट, हमारी जेब में पैसा डालती है। लाइबिलिटी वो चीज़ होती है जो हमारी जेब से पैसा निकाल लेती है, ठीक। जैसे कि लाइबिलिटी बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं, आपकी बाइक, आपकी बाइक भी हो सकती है, आप उसको मेंटेन करते हैं, ठीक है, और उसमें पेट्रोल डलाते हैं, बाइक के लिए आप खर्चा कर रहे हैं, बाइक के ऊपर आप खर्चा कर रहे हैं, बाइक आपको पैसा नहीं दे रही है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो लाइफ में आप ऐसी चीज़ें बिल्ड करिए, क्रिएट करिए जो आपको पैसा दे, okay. Creation creator makes more money than consumer, right. अगर आप क्रिएटर बनते हैं लाइफ में तो आप ज़्यादा पैसा कमाएंगे, ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे, राइट। और अगर आप कंज्यूमर सिर्फ कंज्यूम करते जा रहे हैं तो आप ज़्यादा पैसा नहीं कमा पाएंगे। आप जिन भी बड़े बड़े person, rich and successful person को देख लीजिए, वो क्या है, क्रिएटर हैं, not a consumer, right. They are not consumers. Consumer भी हैं लेकिन वो क्रिएट ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक। सो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। वन मोर पॉइंट, सो मैं क्या बोल रहा था, हाँ, चौथा पॉइंट हमारा जो है वो ये है कि जब आप बिज़नेस को स्टार्ट करें तो चार पॉइंट, या किसी को स्टार्ट करा रहे हैं आप तो चार पॉइंट हमेशा ध्यान रखिए। आप उसको ज्वाइन कराइए वन टू वन प्लान से, ओके। फिर उसके घर पे एक होम मीटिंग करिए। होम मीटिंग बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। पहली मीटिंग उसके साथ वन टू वन, फिर उसके घर पे होम मीटिंग, राइट। दूसरी चीज़, आप उसको दीजिए बिजनेस एक्सपोजर। अब आप उसे बिज़नेस के बारे में बताइए, अपलाइन से मिलाइए, कुछ इवेंट में ले जाइए, बिज़नेस के बारे में और डीप नॉलेज उसे दीजिए, मार्केटिंग प्लान समझाइए, अपने प्रोडक्ट्स के बारे में समझाइए, ठीक है। कुछ सीडीज़ या वीडियोज़ या डीवीडीज़ उसे देना है तो आप दे सकते हैं उसे। ये होता है बिज़नेस एक्सपोजर, अपने बिज़नेस से रूबरू कराना डीपली, अपने बिज़नेस के बारे में डीपली सामने वालों को समझाना, इसको बोलते हैं बिज़नेस एक्सपोजर। तीसरा पॉइंट क्या होता है हमारा, तीसरा चीज़ आपको ध्यान रखनी है, उसके साथ जो करनी है नए प्रोस्पेक्ट के साथ, वो आपको करनी है गोल सेटिंग।
गोल सेटिंग करवाइए उसकी। Short term dream, mid term dream, long term dream, ये सब बनवाइए, उसकी लिस्ट बनवाइए, बाकायदा देखिए। अगर आप देखेंगे नहीं, अगर आपका प्रॉस्पेक्ट दूर है तो व्हाट्सएप पे मंगा लीजिए उसकी गोल ड्रीम लिस्ट, ठीक है। जो भी आप उससे काम करवाते हैं वो आप सबसे बढ़िया तरीका है चेक करने का कि उसने काम किया है या नहीं, आप उससे वो चीज़ व्हाट्सएप पे मंगवा लीजिए, आपको पता चल जाएगा वो काम उसने किया है कि नहीं। चौथा आपको पॉइंट उसके साथ ध्यान रखना जो करना है वो है बिज़नेस डेवलपमेंट। अब आप, आपने अगर जैसे मान लीजिए आपने मुझे ज्वाइन कराया, ठीक है, और आपकी हेल्प से, आपकी थोड़ी थोड़ी सी हेल्प से मैंने एक पर्सन को ज्वाइन करा दिया, आपकी थोड़ी सी हेल्प से मैंने एक पर्सन को ज्वाइन करा दिया, थर्ड पर्सन को, ठीक है, तो मेरे अंदर कॉन्फिडेंस आएगा क्योंकि मैंने अभी अभी network marketing start किया है, तो मेरे अंदर क्या आया, कॉन्फिडेंस आया, ठीक है। इसी तरह आप भी किसी को ज्वाइन करवाते हैं और बिज़नेस डेवलपमेंट स्टेज पर जब पहुंचते हैं तो उससे एक दो लोगों की अगर ज्वाइनिंग कर दी आपके प्रॉस्पेक्ट ने खुद से, तो अब आपके प्रॉस्पेक्ट के अंदर एक छोटा सा इंक्रीमेंट इन कॉन्फिडेंस आएगा, कॉन्फिडेंस में इंक्रीमेंट आएगा, ठीक, उसका कॉन्फिडेंस इंक्रीज़ होगा, वो और ज़्यादा काम करने के लिए आ, प्रोत्साहित होगा, राइट, एक्साइटेड हो जाएगा। सो इस बात को ध्यान रखिए कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं सारे पॉइंट्स। सो ये मैंने आपको चार पॉइंट बताया और चौथा पॉइंट मैंने आपको क्या बताया कि स्टार्ट करते हैं तो हमें क्या करना चाहिए, home meeting, business exposure, goal setting and what business development, ठीक। बाकी के पहले पॉइंट आप सब इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। आपका बिजनेस राइट हंड्रेड परसेंट ग्रोथ की तरफ जाएगा, राइट। आपका लीनियर ग्रोथ मत करिए, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ करिए, कुछ ऐसा एक्टिविटीज़ करिए जिससे आपकी ग्रोथ एक्सपोनेंशियल हो जाए। So thank you for watching this video and अगर आपको मेरी अदर वीडियोस देखने हैं तो आप मेरे चैनल पर जा सकते हैं। मुझसे संपर्क करना है तो वो भी तो भी आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मेरे साथ आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, राइट। वेल, अगर आप और कहीं बिजनेस कर रहे हैं तो करते रहिए, मैं आपकी लाइफ में, आपके बिजनेस में वैल्यू ऐड करता रहूँगा। Thank you so much.